Hello friends, I am Roshan Jha from CMC IT program YouTube channel. दोस्तों आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं HTML tutorial में body tag क्या है और body tag का किस तरह हम इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियल। दोस्तों ट्यूटोरियल शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप न्यू हो या फिर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर दीजिएगा, ताकि हमारी जितनी लेटेस्ट वीडियो हो सबका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है एक body tag का यहाँ पे डिफाइनिंग किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे जना दूं मैं body tag होता क्या है। दोस्तों यहाँ पे जो नाम से ही जाहिर है कि यहाँ पे बॉडी जो होते हैं तो किसी भी ये जो है वेब पेजेस का बॉडी में जो भी कंटेंट आप लिखते हैं, जो भी आप टैग लिखते हैं या फिर कंटेंट्स लिखते हैं, वो सब क्या होता है आपको web page के बॉडी सेक्शन में डिस्प्ले होता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि body tag is a type of container tag. दो तरह के टैग होते हैं, एक कंटेनर होते हैं और एक एम्प्टी टैग होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो सेक्शन है इसे कहा जाता है दोस्तों body tag सेक्शन, जहाँ पे वेब पेजेस का बॉडी यहाँ पे क्या होता है, वेब पेजेस के बॉडी में डिस्प्ले होता है। ठीक है, यहाँ पे वेब कर देता हूँ, वेब पेज के बॉडी में क्या होता है डिस्प्ले होता है। तो ये सेक्शन को दोस्तों body tag कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे container tag which contains all the tags and elements, जितने टैग्स एलिमेंट्स होते हैं that a browser actually displays at the body of the HTML। जो आपको ब्राउजर में क्या होता है, HTML के बॉडी में क्या होता है, ब्राउजर में डिस्प्ले होता है, वो सब कंटेंट क्या होता है आपको body tag में लिखा जाता है। दोस्तों body tag is opening body tag, इसमें दो टैग्स होते हैं, एक ओपनिंग होते हैं एक क्लोजिंग होते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्ट्रक्चर ऑफ HTML document है। ठीक है, जहाँ पे HTML tag है, जहाँ पे हेड टैग है, जहाँ पे body tag है और जहाँ पे एक टाइटल टैग है। दोस्तों मैंने बार-बार कितना बार मैंने ट्यूटोरियल में बतला चुका हूँ कि HTML जो होते हैं एक ये बेसिक टेक्स्ट चार है जिसमें HTML क्या होते हैं, तो यहाँ से आपको HTML document begins होता है। ठीक है, ये, ये वेब ब्राउजर से ये कहलाता है कि ये जो क्रिएट किया गया कंटेंट है वो HTML document है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ओपनिंग है और यहाँ पे क्लोजिंग है। सबसे फर्स्ट में ओपनिंग होता है, मतलब यहाँ से शुरुआत होता है और यहाँ पे क्या होता है HTML खत्म हो जाता है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों हेड के बारे में मैंने ऑलरेडी रख दिया था कि ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए कि मान लीजिए कि कोई भी कंटेंट्स आपको लिखना है और उसको हेडिंग देना है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं और web page में डिस्प्ले करा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और जब भी, भी आपको हेड और हेड क्लोजिंग के अंदर में जो लिखा जाता है उसे टाइटल टैग कहा जाता है, जो क्या होते हैं show the contents into the title tab of the web pages. Web pages के टाइटल में जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ का टाइटल जो है टाइटल में यहाँ पे डिस्प्ले होगा जब भी करेंगे। ठीक है, तो आगे चलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं टाइटल, जब भी, भी आपको टाइटल टैग हेड सेक्शन के अंदर में लिखा जाता है और बॉडी जो ओपनिंग टैग है क्लोजिंग टैग है, जितने आपको कंटेंट्स लिखना है सब बॉडी में आप लिख सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं ये एक वेब पेजेज है। ठीक है दोस्तों, एक वेब पेजेज है और जितना आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पिक्चर देख रहे हैं, यहाँ पे पिक्चर देख रहे हैं, यहाँ पे आपको टेक्स्ट देख रहे हैं, यहाँ पे कंटेंट देख रहे हैं। तो जितने सारे आप वेब पेजेस में देखते हैं, ये जो जितने कंटेंट सब जो है नॉर्मल कंटेंट सब, हाइपर टेक्स्ट सब, ठीक है, ये सब जो क्या है तो आपको HTML डॉक्यूमेंट में लिखा जाता है, ठीक है। तब भी क्या होगा, वेब पेजेस में डिस्प्ले होगा। अगर आप यहाँ पे नहीं लिखते हैं तो वेब पेजेस में डिस्प्ले नहीं होगा। तो अब तो समझ में आ गया होगा कि HTML डॉक्यूमेंट में बॉडी सेक्शन का क्या इंपॉर्टेंस है। जो भी आपको वेब पेज के वेब पेजेस के लिए कंटेंट लिखते हैं सब आपको बॉडी सेक्शन में लिखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे बॉडी ओपनिंग है और बॉडी यहाँ पे क्लोजिंग है। फिर क्लोजिंग के नीचे में लिखने से कुछ नहीं होगा, ये ओपनिंग और क्लोजिंग के अंदर में लिखा जाता है, क्योंकि ये जो बॉडी सेक्शन है ये आपको बॉडी ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग के अंदर का सेक्शन है। आप इंटर बार करके इंटर देख करके आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में HTML tags है। मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे हम क्या करते हैं, बॉडी टैग्स ये जो कंटेंट्स है हम एक रन करके देखते हैं, यहाँ पे कंट्रोल एक्स कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या कर देते हैं, बॉडी सेक्शन में यहाँ पे इंटर डाल करके यहाँ पे कंट्रोल भी कर देते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों जो है body tag यहाँ पे यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, मान लीजिए हम क्या कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं, कुछ भी यहाँ पे देंगे। और इसके बाद क्या करेंगे, हम फाइल में जा करके यहाँ पे दोस्तों हम सेव एज कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद में क्या करेंगे, body tag two dot H T M L, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे body tag ऑलरेडी सेव था, यहाँ पे two dot H T M L कर देते हैं और यहाँ पे क्या कर देते हैं दोस्तों, हम डेस्कटॉप में सेव कर देते हैं, ठीक है। अब इसमें सेव कर दिया मैंने। सेव करने के बाद अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मिनिमाइज करते हैं और यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर यहाँ पे मैंने ओपन करूँगा। कोई भी ब्राउजर सॉफ्टवेयर आप ओपन कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, इंटरनेट एक्सप्लोरर। अब दोस्तों इसे ओपन करने के बाद आप जो फाइल सेव किए हो वो फाइल के ओपन करना होगा। ओपन करने के लिए दोस्तों हम पहले क्या करेंगे, ब्राउजर सॉफ्टवेयर ओपन करेंगे। ये जो देख रहे हैं इसे वेब पेजेस कहा जाता है। अब वेब पेजेस हम बनाना जानते हैं दोस्तों, जब भी जब भी ऑल्ट टैब करेंगे, ठीक है, ऑल्ट टैब करने के बाद ओपन में क्लिक करेंगे दोस्तों। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स है, इसमें हम ब्राउज में क्लिक करते हैं और ब्राउज में क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेस्कटॉप में जब भी हम क्लिक करेंगे, ठीक है, डेस्कटॉप में क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि H T body tag two, ठीक है, यहाँ पे body tag टू है, इसमें क्लिक करने के बाद ओपन करेंगे और जब भी ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं ये जो डॉक्यूमेंट था वो डॉक्यूमेंट का आउटपुट यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। देख रहे हैं, इसी तरह था ना यहाँ पे ये जो first of all show the contents into the web pages, यहाँ पे देख सकते हैं ये टाइटल बार है, ठीक है, टाइटल बार में आपको कंटेंट शो होता है। ये टैब जो है टाइटल टैब, ठीक है, इसमें कंटेंट शो होता है। और ऑल टैब करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ये जो है title of the web pages, ठीक है, टाइटल टैब में होता है। और ये जो है बॉडी में बॉडी ऑफ वेब पेज जो है, यहाँ पे वेब पेजेस को body of web pages tag यहाँ पे जो दिया गया है, ठीक है, body tag, ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, एक ही लाइन में दिया गया है। अगर हम बी आर कर देते हैं, ठीक है, अगर हम बी आर कर देते हैं तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे न्यू लाइन जनरेट हो जाएगा, ठीक है। एक एम्प्टी टैग है, ऑल सेव करते हैं और ऑल टैब करते हैं और एफ फाइव करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे body tag एक न्यू लाइन, ठीक है, यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, बॉडी ऑफ body tag है, यहाँ पे भी क्या कर देते हैं, बी आर कर देते हैं।
ठीक है, ऑल टैब में जाते हैं और सेव करते हैं, ऑल टैब में जाते हैं और F5 करते हैं। तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं, आसानी से वेब पेजेस में दोस्तों हम बॉडी में कंटेंट सब हम ऐड कर सकते हैं। तो जो भी कंटेंट हमें लिखना हो वेब पेजेस के लिए, ठीक है, वो सारे कंटेंट देख सकते हैं कि इसमें इतना ही लिखा हूँ। और जो भी हाइपरलिंक ऐड करना हो, टेबल ऐड करना हो, कोई भी पिक्चर ऐड करना हो, मार्क्यू ऐड करना हो, जो कुछ भी कंटेंट्स आपको ऐड करना हो, आसानी से बॉडी सेक्शन में देकर हम क्या कर सकते हैं, अच्छा खासा वेब पेजेस बना सकते हैं। ठीक है, तो आज का ट्यूटोरियल था जिसमें हमने सीखा कि body tag क्या होते हैं और body tag का इस्तेमाल किस तरह करते हैं, क्या कौन कौन सा कंटेंट हम body tag में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ आज का ट्यूटोरियल यहीं पर खत्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ शेयर करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो हमारे बहुत सोशल मीडिया से आप कमेंट कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूँ। धन्यवाद।